सतपुड़ा की पर्वत रांजियों में बसा मेलघाट, जहां निसर्ग ने एक से बढ़कर एक देन और वरदान का खजाना उपलब्ध करवाया है, जिसमें अलग अलग स्थान रखने वाला पर्यावरण भी मौजूद है। इस पर्यावरण में कुछ विशेषताओं के साथ रोजगार के साधन की भी व्यवस्था देखने को मिलती है। मेलघाट के जंगलों से निकलने वाले बांस से कभी मेलघाट में अपना अस्तित्व रखने वाला बसोर समाज उनके लिए रोजगार की समस्या का हल निकाला जाता था। आज इस समाज को रोजगार के लिए संघर्ष करते हुए देखा जा रहा है। इस समाज के महिला एवं पुरुष आज भी बांस के जरिए हस्तकला से घर तथा खेतों में इस्तेमाल होने वाली विभिन्न वस्तुओं को तैयार कर उसे बाजार में बेचकर अपनी उपजीविका चलाते आ रहे हैं। इनके द्वारा बांस के माध्यम से तैयार किए जाने वाले वस्तुओं में टोकरी का सूपड़ा, ढोटू, सब्जी रखने के काम आने वाली चंगेरी, इन वस्तुओं का समावेश है। इन्हें बनाने के लिए बांस की आवश्यकता रहती है। बीते कुछ समय से इन लोगों को बांस नहीं मिल पा रहा है। बांस के लिए संघर्ष करता देखा जाता है। एक समय यह था कि वन विभाग अपने जंगलों से निकलने वाले बांस इनको उपलब्ध करवाता था, जिसमें बसोर समाज की उपजीविका चलाने हेतु एक बांस की कीमत मात्र तीस रुपयों से लेकर पैंतीस रुपयों तक होती थी। ये भी हकीकत अब सामने आ रही है कि बांस के लिए इस समाज को भटकना पड़ रहा है। रोजगार के लिए संघर्ष कर रहा यह समाज किसानों के खेतों से साठ रुपए से लेकर अस्सी रुपए तक बांस की खरीदी करता है। उसे अपनी कला से आकार देकर इससे वस्तुएं तैयार कर एक से बढ़कर एक वस्तु बनाकर उसे बाजार में बिक्री कर अपनी रोजगार की जुगाड़ करते हुए नजर आते हैं। इनकी कला को देखकर यह जीवन है, इस जीवन का यही है रंगरूप, बस यही कहा जा सकता है। बरसों से मेलघाट के अलग अलग ग्रामों में संघर्ष भरा जीवन जीने वाला बसोर समाज रोजगार के लिए कम दामों में बांस उपलब्ध करवा कर देना चाहिए, इस पर प्रशासन से ध्यान देने की मांग यहां सुनाई दे रही है। तस्मीन शेख, सुलेमान मेमन, शकील अहमद के साथ जुगल किशोर जायसवाल, Vidarbha न्यूज़, Dharni.